मुख्य शब्द कीवर्ड्स, एंजाइम, क्रमानुकुंचन, दीर्घ रोम, कुपिकाएँ, दोहरा परिपथ, दोहरा परिसंचरण, प्रकाश संश्लेषण। हमने सीखा। मनुष्य के पाचन तंत्र में आहार नली और पाचक ग्रंथियाँ पाई जाती हैं। मनुष्य की आहार नली में पाए जाने वाले अंग हैं मुख, ग्रसनी, ग्रसिका, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत और मलद्वार। श्वसन की क्रिया में ग्रहण की गई ऑक्सीजन से भोजन का ऑक्सीकरण होता है। ऑक्सीकरण से कार्बन डाइऑक्साइड पानी बनता है और ऊर्जा मुक्त होती है। यह ऊर्जा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट में संग्रहित होती है। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट को ऊर्जा मुद्रा कहा जाता है। मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ी वृक्क, किडनी, एक जोड़ी मूत्र नलिकाएँ, यूरेटर, मूत्राशय, यूरिनरी ब्लैडर एवं मूत्रमार्ग यूरेथ्रा होते हैं। मनुष्य के परिवहन तंत्र में मुख्य रूप से हृदय एवं रक्त वाहिनियाँ, धमनी और शिरा पाए जाते हैं। धमनियाँ मुख्य रूप से ऑक्सीजन जनित रक्त एवं शिराएँ मुख्य रूप से ऑक्सीजन विहीन रक्त का परिवहन करती हैं। पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा सौर ऊर्जा को खाद्य पदार्थों के रूप में रासायनिक ऊर्जा में संग्रहित करते हैं। ये जीव जगत के लिए प्रथम पोषक स्तर हैं। पौधे में होने वाली प्रकाश संश्लेषण हरित लवकों में होती है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कार्बनिक पदार्थ जैसे शर्कराएँ, मंड आदि का निर्माण होता है तथा ऑक्सीजन गैस वातावरण में निकलती है। इस पर पूरा जंतु जगत निर्भर है। पौधों में संवहन ऊतक पाए जाते हैं, जिनका फैलाव पौधों के जड़, पत्ती, तना, फूल, फल आदि तक होता है। ये ऊतक मुख्य रूप से जाइलम और फ्लोएम है। कुछ अपशिष्ट पदार्थ पौधों से गिरने वाली पत्तियों से निकल जाते हैं। कुछ में अपशिष्ट पदार्थ कोशिका रिक्तिका में संचित रहते हैं, जो समय-समय पर पौधों के शरीर से बाहर कर दिए जाते हैं। पौधों में गैसीय आदान-प्रदान मुख्यतः रंध्रों के माध्यम से होता है।